कि यस प्लेज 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 सम इंपोर्टेंट केमीकल रियक्शन ठीक है यह हमारा चलना है टॉपिक इसमें हम बात करें हैं यह है यह है यह है कि आज हमारी रियक्शन है फिटल काफ्ट फिटल ग्राफ्ट एलकाइलेशन सबसे पहले ध्यान रखना है किसकी प्रेजेंस में होती है इस केरीड आउट इन प्रेजेंस आफ एंहाइड्रस एयल सी एल थी विट्री विट्री की प्रेजेंस में होती यह यह रियक्शन ठीक है तो क्या करना पड़ता है इसमें सबसे पहले घ्यान रखना है कोई भी आपके ग्रूप है अब क्योंकि आप बात कर रहें फिटल क्राफ्ट की तो इसम बेन्जीन की रेक्षन , बेंजीन हैकिे का हमारे पास ठीक है , और इस बेन्जीन की रेक्षन किसे किरानी पुटएगे am takeaways Rx के साथ ठीक है , ones ile is Recommendung किसकी प्रेजेंस में इस ही प्रेजेंस ओं ए नहीं दख़श il कै एक इस मिल जाएगा थीक है तो एक ध्यान रगनाम है मैं तो अब अब यहां प्या कर सकते हैं मैं अब जैसे माल मोंने रियक्षन कर आई कि अब आप यहां पर यह भी करा सकते हो तो Eli mo कि Benji जाएगा थीक है, बैंगीन के अगर कराते हो तो, हैलो एलिकिन की कराते हो अगर, तो हैलो एलिकिन में क्या करना पड़ेगा, तो यहां पर आपको X ग्रूप लेना मदएगा, इसकी रेक्शन करना नीपड़ेगी RX के साथ, तो क्या पर नहीं हैड्र आल-Ce-ल-3 के साथ, तो आपके बाद बन जाएगा एक बार और एक बार पैरा तो यहां पर एक बार तो आर ग्रूप आजाएगा यहां पर और एक बार आजाएगा पैरा पोजिशन पर पैरा पोजिशन पर ठीक है तो यह आप उधार लखना है तो जैसे हमने reaction कराई तो यह हमारे पास जा हो गया है तो है लो एलीन यह हमारे पास है है लो एलीन इसकी reaction कराई हमने एलकाईल हैलाइड के साथ क्या बना हमारे पास तो हमारे पास बना सिंपल सा वन टू है लो और यह होगा आपका तू हैलो एलकाईल बेंजी एलकाईल बेंजें यह फोर प्रेद्व हैगा फोर है लो एलो एलीन इसको अपलाई कर दो आप इस रियक्शन को क्या कर दो अपलाई कर दो तो जैसे हमने इसको अपलाई किया तो हमारे पास क्या आएगा देखो जैसे माल्लों मैंने क्लोरो बेंजीन को अपलाई किया क्लोरो बेंजीन की रियक्शन कराई क्या मिलेगा मुझे तो मुझे मिलेगा यहां पर एक बार C3 मिलेगा यहां पर और फॉजिशन पर एक बार मिले कहां पर पैरा पोजिशन रोडिशन ठीक है तो ये थो हो गया हमारा टू कलोरो कि टॉलुविन और यह भी हो गया फॉर कलोरो कि टॉलुविन 탄boom है तो यह और जहां रखना है हमाराब दू बने का यह बनेगा और फॉर पार टॉ ये आपको दाहला लखना है पेरा वाला यो होता है वो मेजर होता है ये मेजर प्रोडेक्ट ये माइनर प्रो डेक्ट एक मेजर और एक माइनर ठीक है चलें आगे daxt बात करते हाँ फिडली क्राफ्ट असाईएलेशन देखेंD फिडली क्राफ्ट आसाइलेशन पिटल काफ्ट आसाइलेशन इसमें क्या कराते हैं तो सिंपल सा होई हैलो हैलकेन कोई भी हैलो एडीन ले लो आप और उस हैलो एडीन की रियक्शन करा दो एसाइल हैलाइड के साथ एसाइड गुरूप के साथ यह मारे पाद कौन सा गुरूप है एसीड हैलाइड वही एन हाइड्रस एल सीएल थ्री के साथ है तो क्या बनेगा एक बार तो यहाँ पर सी डबल पॉन ओ एक साजाएगा और एक बार आजाएगा पैरा पर यहाँ पर एक्स और यहाँ पर वोई सी डबल पॉन ओ एक्स तो एक बार तो हमारे पास क्या होगा और तो कंपाउंड बनेगा और एक बार क्या बनेगा पैरा कंपाउंड बनेगा अब इसको अप्लाई कर दो आप इस रियक्शन को क्या कर दो अप्लाई कर दो यहाँ पर ह आपका है एसिड क्लोराइड के साथ यह क्लोरोवेंजीन क्लोरोवेंजीन की रियक्शन कराई किसके साथ एसिड क्लोराइड के साथ एन हाइड्रस एल-सी-एल 3 की प्रेजेंस में च्या बनेगा तो एक बार तो बनेगा वहीं सील और यहां पर आएगा सी डबल बॉन ओ और और जगे तो यहां पर आएगा यहां भी आएगा तो यहां पर बनेगा CH3 ठीक है और similarly क्या होगा यहां पर भी आपके पास क्या आएगा CL और यहां पर आएगा C1O CH3 यह वाला जो ग्रूप होता है इसको बोलता है दो और यहां पर दो और यहां पूह भी आपको यहां अप्जिद्ट कृप्सान सच बरिव होगा है तो यह 가져 aver शुरुग अपए अपर अथा तो हरे आपके फोर करीट meth भी अप्नेट Blizzard तो द्यहाँ मेंôtर में जो में-में जो reaction है को तख़के हैं उसके अलावप आपको बताई गयी है उसके अलावा किसा य tut क्लॉरी नैरीटन ठीक है उसके अलावे अगर बात करें नाइक पर cm अगर बात करें नेक्स हम तो यहां पर आपको एक चीज द्यान रखनी होई वो याद रखना है आपको SN1 और SN2 बता ज़ता हूं मैं आपको ठीक है SN1 और SN2 उससे पहले इस चीज समझ लो आप कि जो aryl halides है वो less reactive होते हैं यह topic आप समझ लो एक बात ठीक है जितने भी आपके aryl halides है Aryl halides are less reactive ,are less reactive than okay then Alkyl halides towards towards nucleophilic substitution reaction towards nucleophilic substitution reaction towards nucleophilic substitution reaction अब इसके आपको reasons बताने हैं ऐसा क्यों होता है कि जो आपका eryl हैलाइड है वो कम reactive होता है और alkyl हैलाइड ज्यादा reactive होता है तो इसके आपके जो है अलग अलग रीजन है पहला रीजन क्या है पहला जो रीजन है सबसे पहला रीजन है वो है withdrawal of electrons by benzene and stabilization by resonance तो पहला जो रीजन है वो क्या है withdrawal of withdrawal of electrons by benzene बेंजीन क्या करता है electrons withdraw कर लेता है and stabilization by resonance और वो resonance stabilize हो जाता है and stabilization by resonance and stabilization by resonance तो पहला point आपको जहान रखना है कि जो आपका बेंजीन है ठीक है वो आप देखना हो अगर उसके उपर हेलोजन ग्रुप लगा होता है ठीक है तो वो क्या होता है resonance stabilized होता है benzene क्या करता है electrons खीच लेता है ठीक है और जैसे ही वो electrons खीचेगा वैसे ही क्या हो जाएगा resonance stabilized हो जाएगा sp2 hybridization state होता है ठीक है तो ध्यान लखना है वो चीज़ हमें कि जो बेंजीन है वो resonance stabilized है तो ध्यान लखिए जैसे अगर हम बेंजीन अगर हम क्लोरो बेंजीन के क्या बना है 2分 है तो मुझे पता है सबसे पहले क्या होगा यहां की Elektron यहां shift हो होगी यहां वाले lektron यहां shift हो जाएगी तो सबसे पहले क्लोरीन इक वाणिया उननीका बने इंगा तो यह भी आपको ध्यान लगना है कि पार्शली क्या जाएगा यहापर double bond character आजाएगा और chlorine जो है इस chlorine की बात करें गरम तो इस chlorine पे कौन सा charge जाएगा पॉजिटीव चार्ज जाएगा ठीक है कौन सा charge जाएगा यहापर positive charge फिर दूसरी बात करें गरम तो यहाँ से यह इलेक और यहां पर दो electron pair और positive charge उसके बाद में next क्या होगा तो next आप देखोगे यहां से electron की shifting होगी और यह वहले electron बाहर चले जाएंगे आप उसके बाद में क्या होने वाला है तो यहां पर आप देखोगे इस तरह से bond यह resonating structure बन जाएगा ठीक है फाइनली क्या होगा यह वाला जो है यह अंदर जाएगा और यह वाला वापस से यहां चले जाएगा तो same structure बन जाएगा दूबारा से ठीक है तो अब आप यहां देखोगे कि जो आप यह structure नमबर second है structure नमबर कुन सा second structure नम थर्ड और structure नमबर कुन सा fourth यहां पर आप इनमें देखोगे तो आप क्या देखोगे इनमें कि they all contains partially double bond character इनके अंदर क्या है इनके अंदर partially double bond character carbon और chlorine के बीच में क्या है partially double bond character that is sp2 hybridized carbon ठीक है तो यह जहान लखना है कि यहां पर bond length क्या हो जाएगी bond length जो है वो short हो जाएगी और जब bond length short हो जाएगी तो bond को तो तोड़ना क्या हो जाएगा ठीक है काफी difficult हो जाएगा तो पहला reason आपको जान लखना है कि यह जो आपका chloro benzene है ठीक है यह रेजोलाइन से स्टेबलाइज जबई ठीक है और यह benzene क्या करती है यह benzene electron को withdraw कर लेती है तो पहला reason तो आपको यह बता रखा है कि जितने भी आपके aryl halides they are less reactive दूसरा reason बता रखा है कि आपके जो hybridization state उसका तो difference in hybridization state second जो reason है हमारे पास वो है difference in hybridized state difference in hybridized state of carbon तो सबसे पहले तो घ्यान लगना है कि जितने के आपके aryl halides है in aryl halides कि जितने भी आपके aryl halides है in aryl halides carbon ठीक है is in sp2 hybridized state sp2 hybridized state carbon किस स्टेट में होता है sp2 hybridized state में होता है तो यहाँ जियान लगना है carbon sp2 hybridized state में होगा और जब sp2 hybridized state में होगा तो वो size में छोटा होगा उसमें s character जादा होगा ठीक है तो जियान लगना है in aryl halides carbon is in sp2 hybridized state it contains more s character और साईज में क्या होगा चोटा होगा तो ज्यान क suck आपको आस करेक्टर होगा नियुक्त क्या होगा चोटा तो उसकी वजह से क्या होगा बांड जो है। बांड लेंद जो होगी वह क्या होगी। तोगी इसके बाद में बात करें तो इन एलकाइल हलाइड्स के अंदर क्या होगा इन एलकाइल हलाइड्स जो कार्बन है ठीक है is in SP3 hybridized state कौन सी state में होगा SP3 hybridized state में होगा इसके पास क्या होगा इस करेक्टर कम होगा ठीक है और बॉंड लेंद क्या होगी इसकी ज्यादा होगी तो यह easily cleave हो जाएगा जबकि वो जो है वो less reactive हो जाएगा ठीक है तीसरे बात करें पॉलेरेटी तो पॉलेरेटी की अगर बात करें हो तो यहां पर आपको बता रखा है कि जो आपका है वो ज्यादा पॉलर होता रही तो जो बॉंड है ठीक है पॉलेरेटी ओफ पॉलेरेटी ओफ पॉलेरेटी ओफ पॉलेरेटी ओफ इस एक्स बॉंड तो यहां पर पता रहा है इन हेलो अलकेंस CX जो bond है CX bond is more polar as compared to as compared to CX bond of हेलो एल्केन है उसमें जो CX bond है ज्यादा पोलर होता है और ज्यादा पोलर होता है और जिसकी पोलरिटी ज्यादा होती है वह ज्यादा रियक्ति होता है यहां पर हम कह सकते हैं ग्रेटर था पॉलरिटी ग्रेक्टर था पॉलरिटी ज्यादा होती है तो पोलरिटी जो है वह डारेक्टी प्वोश्णल है रियक्तिवटी के ठीक है यह गहां पॉलरिटी जो है वह ज्यादा पोलरिटी जो है वह ग्रेक्टिवी बियो ओउटे बाई SP 3 जो है वो ज्यादा Number होता है SP 2 जो है वो Morator होता है जो ज्यादाम होगा ठीक है वो ज्यादा रियक्टि ना cycling अ नुर्ध प्रिण है इसं थीडरेंगे मौर मूरate सबके 5 जीज़ा हमएंस ज़ा पार धीर पास है इन ओजा फ़ोर्थ जोहमारा रीजन है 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 इन stability in stability of phenyl carbocetine phenyl carbocetine जो है वह क्या होता है unstable होता है जैसे आपने reaction कराई suppose करो आपने क्या कराया आपने ये phenyl है अब इसको आपने तोड़ा ठीक है का यहां से आपने क्या देखेंगें अब यह ज़गा दिगा है और रहा ये तो यहां पर किया जाएगा पोजितिव छीलग लेगिन अब यह क्या poser हमां चो यह पあの क्लोड है इसको तोड़ा आपने इसमें कौन सा प्लीवेज हुआ हीट्रोलाइटिक क्लीवेज अब यहां आप क्या देखोगे यहां आप देखोगे यह वाला बॉंड जो है वो खूप एगा तो क्या बनेगा और साथ में क्या बनेगा अब यह बनेगा आपका वन डिग्री कार्गो के टायन जो की का है मोर स्टेबल थीक है तो यह ज्यादा स्टेबल होता है इसलिए भी आपको ज्यान लगना है है लो एलकेंसार मोर रियक्टिव टूवर्स न्यूपलियोफिलिक सब्स्टिटूशन र तो यह हमने बताया उसके बाद में बात करता है हम न्यूपलियोफिलिक सब्स्टिटूशन रियक्शन की इसी चैप्टर में हमारे पार नेक्स रियक्शन है न्यूपलियोफिलिक सब्स्टिटूशन रियक्शन रियक्शन ठीक है अब इसमें हमारे पास है पहली हमारे पास है replacement by OH group सबसे फर्स्त हमारे पास है replacement by OH group hydroxyl group replacement by OH group ठीक है तो देखो भई अगर हमारे पास क्या है हमारे पास है chloro-n-g इन इसकी reaction कराई naOH के साथ जैसे ही हमने इसकी reaction कराई naOH के साथ तो सबसे पहले क्या बनेगा सबसे पहले क्या बनेगा ओने कि सोडियम फिनोकसाइड बनेगा फिर बात में क्या होगा यह जो सोडियम फिनोकसाइड है ठीक है यह क्या हो जाएगा hydrogen ions की प्रिजिंस में एक्स प्लस आयन्स की प्रिजिंस में क्या हो जाएगा यह एसे डिमेडियम में ठीक है यह क्या देदेगा फिनोल देदेगा और एने प्लस वा निकल जाएगा ठीक है यहां रियक्शन हो रही है 300 कल्वीन पर ठीक है और साथ में जो प्रेशर है ठीक है वह हें दूरियरं थै wordt को चेकर एक्षिन कराईए TV के साथ तो 505 साथ में क्या अचे चे चाहम पर दूसरी बात करते हैं आपको ध्यान रगना है electron withdrawing group अगर present है तो जिसमें सबसे ज़्यादा electron withdrawing group होंगे उसकी reactivity सबसे ज़्यादा होगी देखो जहां बखना है पहला जैसे हमने कहा सबसे फर्स्ट हमने लिया NO2 group है हमारे पास एक फिर हमारे पास है NO2 group है दो फिर हमारे पास है NO2 group है कितने तीन तीन ठीक है यहाँ पर तीन NO2 group है यहाँ पर दो NO2 group है यहाँ पर एक NO2 group है अब इसकी reaction कराई अपने NAOH के साथ इसकी reaction कराई NAOH के साथ और इसकी reaction कराई NAOH के साथ ठीक है सबसे पहले क्या होगा देखो सबसे पहले वही ONA बनेगा वहां से तो वही ONA बनेगा और यहां पर आपका NO2 गुरूप चल रहा है बाद में इसकी रियक्शन कराएंगे किसके साथ वही H प्लस के साथ तो फिनॉल बन जाएगा और साथ में आपका NO2 गुरूप चल रहा है ठीक है सेकिंड में भी यही होने वाला है पहले तो बनेगा ONA फिर उसके बाद में क्या होगा उसके बाद में NO2 और यहां पर भी NO2 देन उसके बाद में H प्लस की प्रेजेंस में रिएक्शन कराई तो यहाँ OH NO2 और NO2 यहाँ पर आपका बन गया NA प्लस यहाँ पर भी आपका हो गया NA प्लस ठीक है तीसरे में बात कर रहें तीसरे में भी यही बनेगा ऐसा है सेम ONA यहाँ पर NO2 यहाँ पर भी NO2 और यहाँ पर भी NO2 ठीक है बाद में इसके रिएक्शन कराई है H प्लस के साथ तो क्या बना OH NO2 NO2 और NO2 साथ में बना NA प्लस ठीक है अब हमने क्या देखा इन तीनों में से सबसे ज्यादा रियक्टिव कौन है तो सबसे ज्यादा रियक्टिव है पिक्री कैसिड इसको पिक्री कैसिड बोलता है क्या बोलता है पिक्री कैसिड तो इसका नाम क्या है इसका नाम तो है 4-nitro-phenol इसका नाम है 2,4-dynitro-phenol ठीक है इसका नाम है 2,4-6-trinitro-phenol जिसको हम बोलते हैं पिक्रिक एसिद पिक्रिक एसिद अब यहां पर यह कह रहा है कि सबसे ज़्यादा रियक्टिव कौन होगा जिसमें सबसे ज़्यादा नमबर में electron withdrawing group होंगे तो यह क्या कह रहा है as the number of electron withdrawing group electron withdrawing group group as the number of electron withdrawing group increases reactivity also increases reactivity also increases अब यहां पर हम बात कर सकते हैं सबसे पहले तो यहां पर हमने क्या कहा यहां पर हमने कहा कि सबसे ज़्यादा रियक्टिव कौन होगा तो सबसे ज़्यादा रियक्टिव होगा हमारे पास पिक्री कैसी ठीक है उसके बाद में रियक्टिव कौन होगा जिसमें number of reacting species ज़्यादी और withdrawing group कितने होंगे दो होंगे फिर उसके बाद में कौन होगा जिसमें एक ही withdrawing group होगा ठीक है तो यहां से हम क्या कह सकते हैं कि number of electron withdrawing group is directly proportional to reactivity किसे directly proportional होंगे वो reactivity ठीक है यह आपको ध्यान लखना है ठीक है उसके बाद में next बात करता है हम replacement by signo group replacement by signo group replacement by signo group signo group के साथ replacement करवाना है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है यह हमारे पास क्या है chloro benzene है इसकी reaction करा दो आप किसके साथ तो आप signo group लेना है आपको तो आप इच्छा हो तो आप cn ले लो ठीक है तो हमने क्या ले लिया c u cn क्या ले लिया c u cn तो क्या बना तो यह cn आ गये यहां पर और c u c l बहार हो गया यह बन गया आपका फिनाइल साइनाइड फिनाइल साइनाइड बन गया यह रियक्शन किसकी प्रेजेंस में हो रही है तो रियक्शन हो रही है dmf की प्रेजेंस में क्या बोंते हैं सको डई मिधाइल फॉर्माइड ठीक है बी एम एफ दी एम एफ ठीक है तो раओ यहां पर नोड़ किली सकते हूं डीम एफ क्या है यह यहां पर नाहीं मिधाइल तो और माईड फॉर्माइड डाई मिथाइल फॉर्माइड ठीक है डाई मिथाइल फॉर्माइड है और 470 केल्विन पर रियक्शन हो रही है 470 केल्विन ठीक है तो क्लोरोवेंगीन से क्या बन गया रिप्लेस करा दिया हमने CL को CN से आप तीसरी बात करते हैं रेकstände हम रीप्लेस्मेंट भाइं map कि कि उसके साथ आमीनों ग्रूप के साथ किद्बारीप्लेस्मेंट 300 रेच्जमेंट भाइं अमीनों ग्रूप इसमें क्या करेम तो बहुत इजी है कोई अदिकत निये क्लोरोवніंजीन लेंगे उसकी रियक्षिन एमस्की से करादेंगे यह हमारे पास क्लोरोब एंगीन में किसकी प्रेजिन्स में तो कोपर ऊक्साइड की प्रेजिक्स करा दो तो यहां तक आपको अच्छे से कंप्लीट ध्यान रखना है तो हमने बताया देखो हमने क्या क्या बताया सबसे पहले मैंने आपको बताया फिडलिकाफ्ट के बताया ठीक है उसके बाद में पताया फिडलिकाफ्ट असाईलेशन ठीक है उसके बाद में निच्स की जो depends दुस्टरा हमें सेंडूरा गारिकृष्टोलाइट करी ऑस् 나 डिश्क और दूसरा हमें रीन सेंड हम ने बता तो निजिड हिए टीन डाम। है replacement by hydroxyl group दूसरा आमने बताया ठीक है replacement by syno group तीसरा आमने बताया replacement by amino group ठीक है इसके बाद में next SN1 और SN2 बताएंगे जो हमारा next lecture होगा उसमें ओके थेंक युद्ध करेंगे